Hello friends, welcome to MRK study. देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे IOCL refinery जेई पोस्ट के बारे में, ठीक है। जूनियर इंजीनियर का जो पोस्ट था उसके हम बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे क्या है कि आपने सभी ने एग्जामिनेशन दिया है, ठीक है, सभी ने दिया होगा। कुछ लोग हैं वही सेलेक्ट हुए हैं और उस वो मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ कौन कौन लोग सेलेक्ट हुए हैं, ठीक है। इसमें क्या बताने वाला हूँ मैं आपको, आपको क्या ले जाना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होगा या फिर आपका sppt test होने वाला है पानीपत में, वो कैसा होगा, ठीक है, जाना कैसे, वो सारी डिटेल मैं बताने बताने वाला हूँ आपको इस वीडियो में। तो जेई पोस्ट के बारे में जो भी है वो आपको सब बता दूँ, क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मतलब किस टाइप का मतलब होगा वो, ठीक है, मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए, तो यहाँ पे ध्यान से देखना है अभी सभी लोगों को ध्यान से, ठीक है, एक बार भी मिस मत कर देना। अगर देखो कोई भी डॉक्यूमेंट आपको वहाँ ले, जितने भी डॉक्यूमेंट ले जाने हैं वो पहले तो मैं सब कुछ बताने वाला हूँ आपको, और आपको चेक लिस्ट बनानी है सबकी एक पेज पे कि ये डॉक्यूमेंट वहाँ पे ले जाने खुद से बनानी है, और जो जो डॉक्यूमेंट आपको रख, जैसे मैं आपको बता दूँ, देखो एक मिनट रुकिए, देखिए यहाँ पे मैंने आपको एक सामने PDF खोल के रखी, सबको मिल गई होगी PDF, ठीक है। साइट पे जाओगे तो साइट पे PDF मिल गई होगी, और ये सभी रिफाइनरी के लिए एक जैसा ही होगा, ठीक है, परेशान होने की बात नहीं है। तो मैंने फोकसली यहाँ पे पानीपत रिफाइनरी के लिए लिया है पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स। यहाँ पे जो आया था वो डेट बारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को आया था, और आपको जो कह रहा है candidate provisionally shortlist for skill proficiency physical physical SPPT test Panipat refinery petrochemical complex, ठीक है। ये होने वाला है best of performance and written test चौबीस दस दो हज़ार इक्कीस को, चौबीस को आपका होने वाला है, ठीक है, चौबीस को। अब भाई मतलब बहुत ज़रूरी है आपको पहले से ही आपको जाने के लिए तैयार रहना है। तो यहाँ पे नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए, चलिए तो हम यहाँ पे देखेंगे क्या सबसे मेन चीज़ है कि जाना कैसे है, ठीक है। तो आपको जाना है post of Panipat refinery petrochemical complex Panipat Haryana against advertisement number इतना, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे हो गई। तो यहाँ पे आपको देखिए, सुनिए पहले ध्यान से, ठीक है, यहाँ पे हम चीज़ें देखते हैं पहले। अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, important instruction of the candidate. तो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन देखेंगे हम पहले। Candidate are advise to report gate number one. आपको कहाँ जाना है, गेट नंबर वन पे जाना है, पानीपत नेफ्था क्रैकर। देखिए भाई, तो यहाँ पे गेट नंबर वन पे आपको जाना है, नेफ्था पानीपत नेफ्था क्रैकर पानीपत हरियाणा, ठीक है, as per schedule mention below. तो यहाँ पे ये गेट नंबर वन होगा, ठीक है, वहाँ पे जाना है आपको। अब जाएंगे कैसे, आप स्टेशन पर रुकेंगे, ठीक है, स्टेशन पर उतरेंगे जैसे पानीपत में, तो वहाँ से आप रोड पे जैसे जाएंगे उसके राइट साइड में, स्टेशन के राइट साइड में, जैसे दिल्ली से आप जा रहे हो उधर दिल्ली की साइड से जा रहे हो पानीपत की तरफ, तो रोड पे जैसे जाएंगे तो आप रोड पे आपको क्या करना है, IOCL refinery है जो, ठीक है, पानीपत रिफाइनरी पे आप गेट नंबर वन पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। चलिए ये चीज़ तो क्लियर हो गई। Candidate are advise to bring the original One set one self attested photo copies all document, मतलब वो कह रहा है कि ऑल डॉक्यूमेंट जो हैं उसका वन सेट आपको बनाना है बढ़िया तरीके से, ठीक है, और सेल्फ अटेस्टेड करना है, जैसे हम हम उसमें साइन साइन कर देने हैं सब में, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब क्या क्या डॉक्यूमेंट है, अब as per check list define format, मतलब आपको खुद से चेक लिस्ट एक बनानी है या फिर यही चेक यही वाली चेक लिस्ट आपको निकाल लेनी है, ठीक है, प्रिंट निकलवा लेना भाई, पाँच रुपये का या फिर दो रुपये का जो भी है लॉस वो मत करना, ठीक है, निकलवा लेना। Candidate are advise bring the wear industrial safety shoes, मतलब आप सेफ्टी शूज़ लेके आना अपने, जिसके पास नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं लेकिन अच्छे सेफ्टी शूज़ होने चाहिए कुल मिला के, ठीक है, वहाँ पे अंदर सेफ्टी शूज़ की ज़रूरत होती है। हैंड हार्ड टॉप शूज़, मतलब हार्ड टॉप शूज़ होना चाहिए for the S P S P P T. Please note the mobile phone shall not be allowed, मतलब मोबाइल फ़ोन, देखो मोबाइल फ़ोन सब ले जाओगे मुझे पता है, ठीक है, मतलब लेकिन वहाँ पे क्या है आप जमा कर सकते हो, हो जाएगा। तो mobile phone shall not be allowed, मतलब रिफाइनरी के अंदर मोबाइल फ़ोन अलाउड नहीं होता है इनसाइड द रिफाइनरी परमिट, ठीक है, तो प्रीमाइज है, ठीक है, तो ये चीज़ हो गई यहाँ पे, ये चीज़ ये बात क्लियर हो गई, ठीक है। ध्यान से देखनी चाहिए, देखो ये चीज़ वीडियो को स्किप करने का मतलब ये नहीं है कि आप स्किप कर दो, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ आप सब लोगों के साथ, ठीक है, जो भी डिटेल है वो मैं आपको बता रहा हूँ। All candidate are strictly advise follow COVID nineteen, मतलब कोविड नाइन्टीन की आपके वैक्सीन लगी होनी चाहिए। देखो ज़रूरत तो नहीं है वैसे, वैसे आपको क्या है अगर नहीं अभी ज़रूरत नहीं है कि लगी होनी चाहिए नहीं लगी होनी चाहिए, ठीक है। बाकी मास्क ले जाना आप, कैरी हैंड सैनिटाइज़र ले जाना, और आपको क्या करना है मास्क भी ले जाना है, ठीक है, ये चीज़ हो गई। सोशल डिस्टेंस बचा बना के रखनी है। उसके बाद candidate are advise carry copy of written test call letter, मतलब आपको टेस्ट जो, जो है ना आपको उसने बोला है एक कॉपी के लिए, मतलब मैं आपको बोल रहा हूँ दो दो कॉपी ले जाना आप, क्योंकि ज़रूरत होती है हर चीज़ की। तो रिटन टेस्ट कॉल लेटर आपके पास था, उसकी कॉपी निकलवानी है दो, ठीक है, और along with valid original ID, मतलब ओरिजिनल वैलिड ओरिजिनल आईडी आपको रखनी है, जैसे आधार है किसी के पास, या फिर पैन है, या फिर किसी के पास पासपोर्ट है, ये होना चाहिए, फिर ड्राइविंग लाइसेंस है, ये चीज़ होनी चाहिए। तो ये चीज़ क्लियर होगी। The candidate of the short list short listed candidate provisional and subject to their meeting meeting the pre prescribe eligibility criteria as notify, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, आगे क्या है। देखिए यहाँ पे क्या है, कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है। S C P W D candidate appearing S P P T will be reimbursed single second class, मतलब सिंगल टू एस, ठीक है, single second class rail fare from nearly railway station from the meet mailing address to the place SPPT and back by the short shortest. मतलब आपको 30 किलोमीटर से आपका कम नहीं होना चाहिए, मतलब ज़्यादा होना चाहिए 30 किलोमीटर से ज़्यादा, तो इसका आपको फेयर मिलेगा, मतलब इसका किराया है वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो बस करना क्या है, आपको टिकट को ध्यान से रखना है और आपको यहाँ पे एक फॉर्म भरा जाएगा, उसमें आपको डिटेल, पूरी डिटेल भरी जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से मिल जाएगा, जैसे आपको एग्जामिनेशन में हुआ था, सबको पता होना चाहिए। तो other terms candidate will remain same as advertisement number ये, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पे देखते हैं, ये तो चीज़ें हो गई। अब जो भी लोग सेलेक्ट हुए हैं, ठीक है, जैसे मान लो ये हैं सेलेक्ट हुए हैं quality control analysis post code 206, और यहाँ पे जो फायर सेफ्टी वाले जो सेलेक्ट हुए हैं, ठीक है, वो आपको दिख रहा है इसमें, ठीक है, ये सारे फायर सेफ्टी वाले हैं, तो आठ आठ कैंडिडेट हैं। इसके बाद यहाँ पे हैं इंस्ट्रूमेशन वाले, इंस्ट्रूमेशन वाले सेलेक्ट हुए हैं पंद्रह कैंडिडेट। और इसके बाद देखिए पी एंड यू, तो ये हुए इंजीनियरिंग असिस्टेंट पोस्ट कोड 203, तो 203 वाले पोस्ट कोड हैं वो भाई 39 सेलेक्ट हुए हैं यहाँ पे, ठीक है, एसपीपीटी के लिए। मैं करूँगा मैकेनिकल की बात, ठीक है। तो पोस्ट कोड यहाँ पे हम बात करेंगे 204, 204 की बात करेंगे यहाँ पे बेसिकली, तो यहाँ पे 16 कैंडिडेट पास हुए हैं, ठीक है, ये चीज़ हो गई यहाँ पे। चलो तो अब चीज़ें क्या हैं यहाँ पे ध्यान से ध्यान से देनी है कि आपको ये चेक लिस्ट है ये आपको निकाल लेनी है, ये इसकी प्रिंट निकालनी है आपको भाई, ठीक है। ये चेक लिस्ट की जो प्रिंट है वो आपको बाहर निकाल लेनी है कंप्यूटर से या फिर निकलवानी, इसके हिसाब से आपको डॉक्यूमेंट रखना है। अगर एक भी डॉक्यूमेंट आपका मिस हुआ तो मैं सही बता रहा हूँ आपको, आप मिस हो जाओगे वहाँ से, ठीक है, ध्यान से देखना। तो यहाँ पे देखो, check list of document original self attested copy to be brought by candidate during SPPT, ठीक है। अब बात करेंगे, चलो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम कर ले रहा हूँ हल्का सा। देखिए यहाँ कह रहा है print out of line application for call letter issue for written test, also bring copy of notice meeting your roll number. देखो आपको क्या करना है, कॉल लेटर ले जाना है, ठीक है, कॉल लेटर ले जाना और ब्रिंग कॉपी नोटिस और मेंशनिंग योर रोल नंबर, मतलब उसमें रोल नंबर भी होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए आपके पास, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गई। दूसरी क्या है, proof of date of birth, मतलब डेट ऑफ बर्थ प्रूफ होना चाहिए। जैसे आपके पास आधार है, आधार में डेट ऑफ बर्थ होती है, ठीक है, और आपका पासपोर्ट होता है उसमें डेट ऑफ बर्थ होती है, तो ये चीज़ ले जानी है आपको, ठीक है। दो हो गई यहाँ पे। तीसरा देखते हैं भाई, तीसरे में क्या है, photo identity proof. Photo identity proof जैसे मान लो कि यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस हो गया आपके पास, देखो डेट ऑफ बर्थ, वैसे डेट ऑफ बर्थ प्रूफ भी होते हैं बहुत सारे, ठीक है। तो यहाँ पे जो आइडेंटिटी प्रूफ है वो क्या है, वैलिड आईडी है, पैन है, आधार है, ये चीज़ आपकी हो गई, ठीक है।
चार में क्या है कि आपको टेंथ की मार्कशीट और हाई स्कूल की मार्कशीट आपको ओरिजिनल, सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, उनकी दो दो या तीन तीन कॉपी भी लग, करवा लेना, ठीक है। मैं सही बता रहा हूँ आपको, कम से कम पाँच पाँच कॉपी तो रख लेनी चाहिए। आप पूरा बैग मतलब अच्छे तरीके से होना चाहिए। और जितने भी डॉक्यूमेंट, जैसे मान लो आपको सात आठ डॉक्यूमेंट होते हैं, दस होते हैं, तो उसकी चार चार पाँच पाँच कॉपी रखवा लो, क्योंकि वहाँ ज़रूरी होती है। वहाँ पे कोई फ़ोटो कॉपी भी नहीं होती, मैं आपको बता दूँ क्लियर, ना कोई दुकान होती ना कोई करेगा, ठीक है। इसके बाद देखिए पाँचवा, डिप्लोमा डिग्री, जो जो भी आपने डिप्लोमा किया है उसका डिप्लोमा का आपका पास मार्कशीट और सेमेस्टर मार्कशीट और यहाँ पे डिप्लोमा की जो मार्कशीट है, डिप्लोमा है, ठीक है, पूरा डिप्लोमा होता है वो होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखिए ये हो गया। छठवां देखिए मार्कशीट ऑफ ऑल सेमेस्टर, ठीक है, ऑल सेमेस्टर की मार्कशीट होनी चाहिए आपके पास, ये चीज़ आपको दिखा रहा है, किसी भी इंस्टीट्यूट से आपने किया है, गवर्नमेंट से किया है, प्राइवेट से किया है, ठीक है। साथ में देखिए कह रहा है certified from the institute where the candidate has pursued his degree of diploma, okay regular, ठीक है, ओके, कोई बात कोई दिक्कत नहीं, जितनी भी आपके पास डिग्री डिप्लोमा है वो आपको यहाँ पे मेंशन होना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ हो गई। आठवें में क्या है, किसी के पास देखो, किसी के पास document conversion formula from C G P A, मतलब किसी के पास सी जी पी ए में भी होती है परसेंटेज और किसी में परसेंटेज होती है, तो ये चीज़ आपकी होनी चाहिए। कैलकुलेशन फाइनल परसेंटेज उसमें दिखाना चाहिए कितनी आपने भरी है, वो मेंशन बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए। ये नहीं है कि आपने सत्तर परसेंट उसमें भर दिया था और अब बाद में निकल रही है सिक्सटी एट परसेंट, तो आउट कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए nine, S C S T वाले, ठीक है, और यहाँ पे ई डब्ल्यू एस वाले, इनके आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। भाई सर्टिफिकेट एस सी एस सी और एस टी वाला कौन सा फॉर्मेट है वो मैंने आपको बता दिया है, वो अलग ही फॉर्मेट होता है, ठीक है। एस सी एस टी वाला फॉर्मेट है वो आपके होना चाहिए। लास्ट में आपको बता दूंगा एस सी फॉर्मेट है जो मैं आपको बता दूँ कौन सा वाला होना चाहिए, और एस सी फॉर्मेट या एस टी फॉर्मेट वो वाला नहीं हुआ तो आपको आउट कर दिया जाएगा, पहले बता दे रहा हूँ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आउट कर दिया जाएगा, ठीक है। पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट हो गया, proof bring ex serviceman certificate हो गया, ये एक्स सर्विसमैन वाले हैं। बारह ड्यूली कंप्लीट क्या है प्रोफॉर्मा सर्टिफिकेट, तो जितने भी सर्टिफिकेट हैं ये होने चाहिए, ठीक है, ओके। एक्स सर्विसमैन वालों के लिए ये। बाकी और क्या है देखिए, अब क्या है कि यहाँ पे हम देखेंगे प्रूफ ऑफ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग, मतलब जैसे आपने कहीं ना कहीं ट्रेनिंग करी होगी, सब लोग समझदार हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं ट्रेनिंग करी होगी, IOCL में ट्रेनिंग करी हो आपने, ठीक है, या फिर कहीं और ट्रेनिंग करी हो, तो आपको पूरा विद प्रूफ होना चाहिए आपके पास, सर्टिफिकेट नंबर होना चाहिए उसके पास। सर्टिफिकेट नंबर नहीं हुआ तो आउट कर देंगे आपको, ठीक है, ये चीज़ होगी यहाँ पे ख़त्म, ठीक है। उसके बाद no objection certificate from the current employee in the case of employee, मतलब आपके पास नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। जैसे मान लो कि आपने जॉब छोड़ा है वहाँ से, सारी चीज़ें आपको डिटेल में होनी चाहिए, ठीक है, ये चीज़ हो गई। डॉक्यूमेंट Pertaining to process of in pursuit of higher qualification. Okay, आपके पास जैसे आप हायर क्वालिफिकेशन कर रहे हो, ठीक है, वो आपके पास अगर है तो दिखा देना, वैसे नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये चीज़ ऑफर अपॉइंटमेंट लेटर, आपको ज्वाइनिंग लेटर, एक्सपीरियंस लेटर, ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए जो भी है डिटेल में, ठीक है। ये हो गया। Self certificate copy relevant page of balance sheet, proof of the company, large industrial establishment where post qualification experience. तो जितने भी आपके जहाँ पे आप वर्क कर रहे थे उसकी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे होनी चाहिए। ये हो गया। उन्नीस में देखिए लेटेस्ट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होने चाहिए, कम से कम सात आठ फ़ोटो रख लेना, ठीक है। और any other relevant document support qualification experience category medical, और ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। तो मेडिकल सर्टिफिकेट भी यहाँ पे जैसे मान लो देखो कह रहा है कि any relevant document support qualification experience category medical age service ETC। तो मेडिकल सर्टिफिकेट आपको देखो, मेडिकल सर्टिफिकेट को बनवाना है आपको, ले जाना है भाई, ठीक है। मैं आपको बता दूँ मेडिकल सर्टिफिकेट खुद से बनवाना पड़ेगा आपको। तो क्या करना है, आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चले जाइए, वहाँ पे 150 या फिर 500 लेगा जो भी है, ठीक है, जो भी ले 400-500 लेते हैं। और आपको क्या है कि आपको डलवाना है कि मैं मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा रहा हूँ फॉर द पोस्ट ऑफ, ये कोड डलवाना वहाँ पे और IOCL refinery के लिए, ठीक है, वहाँ पे वो कर देगा। थोड़ा सा मेडिकल करेगा आपका जो भी है वो आपको दिखा देगा, बनवा बना देगा। तो ये चीज़ यहाँ पे ये चीज़ तो हो गई, ठीक है। अब मैं बात करूँगा आपके सामने देखो इंटरव्यू के बारे में, इंटरव्यू या फिर SPPT test. देखो सबसे पहले तो आपको खुश होके जाना है वहाँ पे, अच्छे से मज़े से खुश होके जाना है, मतलब डर नहीं, डरना नहीं है। आपने जैसे IOCL में आपने ट्रेनिंग करी है तो आपको दिक्कत होने वाली बात नहीं है। जितना भी आपने जैसे मान लो कि वहाँ पे जितना भी आपने किया है, तैयारी करी है, तो डायरी मेंशन करी होगी। सबसे पहले मैं आपको क्लियर बात बता दूँ, आपके ऑल डॉक्यूमेंट क्लियर हो गए, ऑल डॉक्यूमेंट क्लियर कर लेना, अंदर जाना, मतलब जैसे मतलब सभ्यता से बात करी जाती है उस तरीके से करना। उसके बाद देखो सब समझदार है, मैं अब, अब मतलब बता रहा हूँ आपको, ठीक है। क्या आप इंग्लिश में अगर देना चाहें तो इंग्लिश में बोल सकते हो, हिंदी में बोलना चाहें तो हिंदी में बोल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आप इंग्लिश में ही बोलो तो ही सिलेक्शन होगा। अब मुझे तो नहीं लगता, देखो लैंग्वेज पे कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि लैंग्वेज निर्भर करती है आपके सिलेक्शन पे, लैंग्वेज तो लैंग्वेज है, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। बाकी आप जिसमें बताना चाहो उसमें बता सकते हो, बस सामने वाले को समझ में आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है, यहाँ पे चेकलिस्ट हो गई, यहाँ पे मास्क हो गई, ये सारी चीज़ें हो गई। तो अब मैं चीज़ें आपको बता दूँ क्लियरली कि IOCL का जो, जैसे किसी ने IOCL का रिफाइनरी से अप्रेंटिसशिप किया है तो उसको पूरी नॉलेज होनी चाहिए वहाँ के बारे में, आपने क्या क्या वर्क किया था, जैसे पाइपलाइन में वर्क किया है किसी ने, किसी ने रिफाइनरी में वर्क किया है, तो वहाँ पे जो कंप्रेसर है या फिर यहाँ पे बॉयलर है, आईसी इंजन, मतलब इंजन भी होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए अच्छी तरीके से उसके बारे में, ठीक है।
और आपका एक इंपॉर्टेंट बात मैं बता दूं कि इंट्रोडक्शन आपको देना चाहिए, आना चाहिए अच्छे तरीके से। इंट्रोडक्शन कैसे देते हैं वो सारी चीज़ सीख लेना, ठीक है। दूसरा क्या है, डरना, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। और दूसरा क्या है कि आपको कोई फेवरेट सब्जेक्ट पूछ सकते हैं। फेवरेट सब्जेक्ट पूछेंगे तो आपको एक फेवरेट सब्जेक्ट आपको बताना पड़ेगा, उसमें पूरी नॉलेज होनी चाहिए। जैसे मान लो कि फ्लूइड मैकेनिक्स बहुत ज़्यादा बताते हैं तो फ्लूइड मैकेनिक्स के बारे में पूरे डिटेल में पता होना चाहिए, व्हाट इज़ फ्लूइड, और बहुत सारी चीज़ें मतलब डिटेल में आपको पता होना चाहिए। उसके बाद दूसरा क्या है, मेट्रोलॉजी। मेट्रोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। इसमें क्या है, जितने भी आपके इक्विपमेंट है उसके बारे में पता होना चाहिए, और लिस्ट काउंट क्या होती है, वो सारी चीज़ें डिटेल में छोटी छोटी चीज़ें हैं वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद अगर वहाँ पे आप जैसे आपने प्लांट में काम किया तो आपने क्या क्या किया वहाँ पे, तो डिटेल में पता होना चाहिए। स्टेनर क्या होता है और ये चीज़ें हैं, बाकी पंप क्या होता है, पंप की एफिशिएंसी क्या होती है, कैसे निकालेंगे, और जैसे एच एस डी लिखा होता है, और बहुत सारी चीज़ें हैं, पेट्रोल वेट्रोल जैसे पेट्रोल को क्या कहते हैं, ठीक है, उसमें, और नेफ्था क्या होता है, ये सारी चीज़ें हैं डिटेल में थोड़ा थोड़ा मतलब आपको पता होना चाहिए, बेसिक बेसिक, ठीक है। और बाकी तो जितना भी आपने वर्क एक्सपीरियंस लिया है वहाँ से फुल डिटेल में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ हो गई यहाँ पे क्लियर। तो अब सिलेक्शन कैसे होगा भाई, सोलह लोग लिया है, ठीक है, तीन चार जगह होती हैं, तो जितना जिन जिसका अच्छा होगा, जिसके नंबर ज़्यादा होंगे, ठीक है, और इंटरव्यू भी अच्छा गया तो हो जाएगा। बाकी क्या है कि इन्वायरमेंटली जो भी है, मतलब जैसे इंडिया में क्या स्कीम चल रही है, क्या क्या हो रहा है, वो भी थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे चार पांच लोग बैठे होते हैं। ये तो है नहीं कि एक ही लोग इंटरव्यू लेगा तुम्हारा, चारों पांच लोग अलग अलग चीज़ों से इंटरव्यू लेते हैं। जैसे मान लो आपका कोई पूछेगा थोड़ा सा एक दो करंट अफेयर्स पूछ लिया इधर उधर से, मतलब पूछ लेते हैं कि अभी मान लो कि कोई भी स्कीम चली है, या फिर मान लो कि मोदी जी अभी कहाँ गए, क्या स्कीम, मतलब आप क्या बता सकते हो आप, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। तो ठीक है, ये चीज़ हो गई आपकी करंट। मैकेनिकल वाला एक बंदा अलग बैठा होगा तो वो भी पूछेगा तुमसे क्या क्या चीज़ें होती हैं। एक हेड होता है, प्लांट हेड होता है, वो भी पूछेगा आपसे। तो अलग अलग होते हैं वो सब, अलग अलग चीज़ें पूछते हैं आपसे, तो धैर्य बना के रखना। बाकी ड्राइंग में कुछ फिगर भी बनवा सकते हैं आपसे, पेज आपके आपको दिया जाएगा। बाकी बाकी प्लांट में आपको घुमाया जाएगा, प्लांट में चीज़ें पूछी जाएंगी कि ये क्या है और इसका फंक्शन क्या है, ठीक है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं प्लांट के अंदर, जिसने इंडियन ऑयल रिफाइनरी में वो करा वो सब जानते हैं, ठीक है, उन्हें बताने की ज़रूरत नहीं है। तो ठीक है, तो ये चीज़ें हो गई, आपको डिटेल में थोड़ा रिवाइज़ कर लेना आप चौबीस तारीख तक आपको रिवाइज़ करना, जो भी डॉक्यूमेंट है वो क्लियर कर लीजिए आप चेकलिस्ट बना के कि क्या क्या डॉक्यूमेंट है। बाकी कुछ पूछना हो तो ऐड कर लेना उसमें, कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा आपको, ठीक है। और सभी के लिए है ये जितने भी हैं। चलिए, तो सभी को बेस्ट ऑफ लक, सभी अच्छे तरीके से इंटरव्यू देना। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत। और सभी लोगों को चैनल को लाइक कर देना भाई, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, ठीक है। चलिए।